Hello दोस्तों, मैं राकेश आप सभी का स्वागत करता हूं फिर से एक नए वीडियो पे। दोस्तों जैसा कि आपने ऊपर टाइटल और थंबनेल पे देखा, बिल्कुल ही सही देखा दोस्तों। अगर आप एक एयरटेल के नए रिटेलर हो और आपने यहाँ पर नया नया आईडी को लिया है Airtel Mitra App एप्लीकेशन का, और आपका मित्रा ऐप एप्लीकेशन के अंदर ये वाला ऑप्शन यहाँ पर आपको दे दिया गया है, मिल गया है यहाँ पर आपको ये ऑप्शन डिजिटल सिम स्वैप का ऑप्शन। तो ये ऑप्शन क्या है और कैसे आपको ये ऑप्शन को यूज़ करना है, क्या है इसे यूज़ करने का सही तरीका, अगर आप ये जानना चाहते हो दोस्तों तो आप इस वीडियो को पूरा कंप्लीटली वॉच करना। आज की इस वीडियो के जरिए मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा। अगर आप ये वीडियो को पूरा कंप्लीटली देख लेते हो तो यहाँ पर आपको कोई दूसरा वीडियो देखने को जरूरत नहीं पड़ेगा। तो चलिए वीडियो पे आगे बढ़ते हैं। लेकिन वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया दोस्तों, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों फाइनली यहाँ पर हमने लॉगिन कर लिया अपना मित्रा ऐप एप्लीकेशन। जैसा कि आप देख सकते हो लॉगिन होने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको जो है पेज को ऊपर के स्क्रॉल करना है। पेज को जैसे ही आप ऊपर के स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों इस जगह पे सेल डिजिटल प्रोडक्ट के जस्ट नीचे यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा डिजिटल सिम स्वैप का ऑप्शन। तो सबसे पहले आइए जान लेते हैं कि ये ऑप्शन क्या है और कैसे यूज़ करना है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पर ये ऑप्शन के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों ये जो यहाँ पर डिजिटल सिम स्वैप ये ऑप्शन यहाँ पर आपको मिला हुआ है, तो ये ऑप्शन वो ऑप्शन है जो यहाँ पर आप जो है कस्टमर का सिम कार्ड को रिप्लेस कर सकते हो। जैसे कि मान चलो यहाँ पर किसी कस्टमर का सिम कार्ड एयरटेल कस्टमर है वो, और यहाँ पर सिम कार्ड खो गया है या यहाँ पर चोरी हो गया है या यहाँ पर कह लें कि उसका जो है सिम कार्ड टूट गया है, डैमेज हो गया है, किसी भी रीजन की वजह से यहाँ पर सिम कार्ड ख़राब हो गया है, सिम कार्ड पे नेटवर्क नहीं आ रहा है, बिल्कुल ही काम नहीं कर रहा है सिम कार्ड, और वो यहाँ पर चाह रहा है कि सिम कार्ड को जो है अपग्रेड कर ले, सिम कार्ड को चेंज कर ले, तो वो यहाँ पर आप कर सकते हो ये वाला ऑप्शन का यूज़ करके। और ये वाला ऑप्शन का यूज़ करके दोस्तों ये मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर आप जो है नया सिम सेल करते हो उससे भी ज़्यादा आप यहाँ पे कमाई कर सकते हो। ज़्यादा यहाँ पर जो है ज़्यादा पैसा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको एक्टिवेशन चार्ज क्या लगेगा, कितना आप यहाँ पे कमाई कर सकते हो, तो चलिए आइए जानते हैं और वीडियो को आगे बढ़ते हैं और बताते हैं आपको पूरा कंप्लीट प्रोसेस कि कैसे आपको रिप्लेसमेंट करना है, सिम स्वैप करना है कस्टमर का, चालू कैसे करना है सिम कार्ड को। तो दोस्तों उसके लिए यहाँ पर आपको इस ऑप्शन पे टैप करना है एक बार डिजिटल सिम स्वैप के ऊपर। जैसे ही आप टैप करोगे तो यहाँ पर जो है थोड़ा सा पेज लोड होगा और आपके सामने एक अगला पेज ओपन होकर आएगा, जैसा कि आप देख सकते हो। सबसे फर्स्ट नंबर पे यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों, यहाँ पर आपको आधार बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन, यहाँ पर फेस थंब यहाँ पर कंप्लीट करके आप यहाँ पे जो है कस्टमर का रिप्लेस कर सकते हो, सिम कार्ड को खोया सिम कार्ड को चालू कर सकते हो। और दूसरा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा डिजिटल ओटीपी के द्वारा, यानी कि आप यहाँ पर डिजिटल के द्वारा यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट अपलोड करके यहाँ पर कस्टमर का रिप्लेस कर सकते हो सिम कार्ड। तो यहाँ पर ये दो प्रोसेस यहाँ पर दिया गया है, आप जो प्रोसेस से करना चाहते हो वो कर सकते हो। यहाँ पर मैं यहाँ पर जो है सेकंड वाला ऑप्शन का यूज़ करूँगा, तो मैं इस पर सिंपली एक बार टैप करूँगा।
टैप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा पेज लोड होगा, यहाँ पर आपको वेटिंग करने को कहा जाएगा तो वेटिंग करोगे। यहाँ पर आपके सामने फिर से एक नया पेज लोड होकर आएगा, यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेते हैं हम। तो उसके बाद यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर आपको जो है इस जगह पे देखने को मिलेगा रिप्लेसमेंट के लिए। यहाँ पर आपको बताया जाएगा कि यहाँ पर आप जो रिप्लेसमेंट कर रहे हो वही यहाँ पर आपका सिम कार्ड लॉस्ट हो गया है, खो गया है, चोरी हो गया है, या यहाँ पर आपका जो है सिम कार्ड डैमेज हो गया है, या यहाँ पर आप अपग्रेड करना चाहते हो टू जी सिम कार्ड को फोर जी में या यहाँ पर फाइव जी में। तो यहाँ पर आपको जो है दो ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पर आपको लॉस्ट वाले ऑप्शन पे टैप करना है। अगर यहाँ पर सिम कार्ड खो गया है, चोरी हो गया है, तो अगर यहाँ पर सिम कार्ड को अपग्रेड करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको ये वाला ऑप्शन को यूज़ करना है। तो यहाँ पर मैं लॉस्ट वाले ऑप्शन पे टिक मार्क करूँगा और यहाँ पर लॉस्ट वाले ऑप्शन पे जैसे मैं टिक मार्क करूँगा तो यहाँ पर बताया जाएगा कि यहाँ पर आपका एक्टिवेशन चार्ज क्या कुछ कटने वाला है। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है charge of SIM card replacement का, सिम स्वैप का यहाँ पर आपको दिया गया है। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर रिटेलर का जो यहाँ पर पेमेंट यहाँ पर कटेगा अकाउंट से, वो यहाँ पर कटेगा चालीस रुपया, कस्टमर से लेना है यहाँ पर आपको पचास रुपया यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हो। और नीचे यहाँ पर ये एक छोटा सा नोट दिया गया है, अगर यहाँ पर ई सिम है तो यहाँ पर कोई भी चार्ज नहीं लगेगा, विदाउट चार्ज का यहाँ पर आप जो है सिम कार्ड को रिप्लेस कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको जो है पेज को ऊपर स्क्रॉल करना है। उसके बाद यहाँ पर कस्टमर का डिटेल मांगा जाएगा, जैसे कि यहाँ पर कस्टमर का मोबाइल नंबर, तो जो सिम कार्ड को आप रिप्लेस करना चाहते हो वो नंबर को आपको सिंपली इस जगह पे डाल देना है। तो चलिए यहाँ पर मैं डाल देता हूँ। सही आप नंबर यहाँ पर डालोगे तो देख सकते हो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज ओपन होकर आएगा। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर आपसे मांगा जाएगा कि यहाँ पर जो है सिम लॉस्ट होने से पहले, सिम खोने से पहले यहाँ पर आपने कितना का अमाउंट का रिचार्ज करवाया था, तो वो यहाँ पर आपको अमाउंट डालना है जितना आप अमाउंट का रिचार्ज करवाए थे। तो यहाँ पर मैं जो रिचार्ज करवाया था एक सौ पचपन का करवाया था तो एक सौ पचपन डाल दिया हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपसे मांगा जाएगा लॉस्ट हैंडसेट। यहाँ पर जब आप सिम कार्ड यूज़ कर रहे थे तो कौन सा हैंडसेट पर लगाए थे, तो आप यहाँ पे हैंडसेट सेलेक्ट कर लोगे। मैं यहाँ पर जो है यूज़ कर रहा था नोकिया का, तो नोकिया यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर लिया है। यहाँ पर आपसे मांगा जाएगा मॉडल नंबर, अगर आपको मॉडल नंबर पता है हैंडसेट का तो आप यहाँ पे मॉडल नंबर डालोगे। उसके बाद यहाँ पर आपसे मांगा जाएगा आपका स्टेट, तो यहाँ पर आप अपना स्टेट सेलेक्ट कर लोगे। यहाँ पर आपको स्टेट सेलेक्ट करने के लिए बहुत सारा यहाँ पर स्टेट दिया गया है, तो यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ अपना स्टेट। उसके बाद यहाँ पर आपको मांगा जाएगा सिटी, तो यहाँ पर आप अपना सिटी डालोगे, जो यहाँ पर आपका सिटी है वो यहाँ पर डाल दोगे। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना सिटी को डाल देता हूँ, आप भी अपना सिटी यहाँ पर डाल दोगे। तो यहाँ पर स्टेट और सिटी डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है पेज को ऊपर स्क्रॉल करना है। पेज को ऊपर स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको मांगा जाएगा सिम डिटेल्स, तो यहाँ पर आपको जो है सिम डिटेल्स में यहाँ पर आपका जो ब्लैंक सिम कार्ड होता है, सी वाई एन सिम कार्ड, जिससे आप एम एन पी करते हो, सिम कार्ड को अपग्रेड करते हो, जो all in one SIM card मिलता है आपको डिस्ट्रीब्यूटर पॉइंट से, वो सिम कार्ड को आपको इस जगह पे स्कैन कर लेना है। आपको सिंपली इस जगह पे टैप करना है सर्च वाले ऑप्शन पे, और सिम कार्ड पे जो बार कोड होता है उसे स्कैन कर लेना है। जैसे ही आप स्कैन करोगे दोस्तों तो यहाँ पर आपका जो है ट्वेंटी डिजिट का जो नंबर होता है वो यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा। अगर यहाँ पर आपका जो है बार कोड क्यू आर कोड घिस गया है, स्कैन नहीं ले रहा है, तो आप यहाँ पे मैनुअली भी फिल कर सकते हो, यहाँ पर कोई दिक्कत की बात नहीं है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको नीचे वेरीफाई सिम नंबर का ऑप्शन। तो यहाँ पर आपको जो है वेरीफाई जो सिम नंबर का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, सिंपली इस पर टैप करना है वेरीफाई सिम नंबर पे। तो यहाँ पर आपका सिम नंबर वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको दोबारा से मांगा जाएगा, तो आप दोबारा से यहाँ पर वेरीफाई करोगे।
वेरीफाई करोगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज देखने को मिलेगा, जैसा कि आप देख सकते हो। यहाँ पर जो है कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पर कहा जा रहा है वेरीफाई कस्टमर, तो यहाँ पर आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है कस्टमर का, तो उसके लिए आपको ये बॉक्स वाला ऑप्शन पे टिक करना है। यहाँ पर जैसे ही बॉक्स वाला ऑप्शन पे टिक करोगे तो यहाँ पर आपको जो है ये पॉपअप आएगा, तो यहाँ पर आपको ओके करना है। ओके करने के बाद आपको पेज को ऊपर स्क्रॉल करना है। यहाँ पर कस्टमर का आधार नंबर डालना है इस जगह पे, और आधार नंबर चलिए मैं डाल देता हूँ कस्टमर का, आप भी डाल दोगे। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने कस्टमर का आधार नंबर डाल दिया है। अगर कस्टमर के पास आधार नंबर नहीं है तो वर्चुअल आईडी नंबर आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे दो ऑप्शन होगा, पहला यहाँ पर आपको टैप टू फेस स्कैन का और दूसरा यहाँ पर बायोमेट्रिक फिंगर स्कैनर का। तो यहाँ पर मैं यूज़ करने वाला हूँ टैप टू फेस स्कैन का ऑप्शन, क्योंकि मेरा बायोमेट्रिक यहाँ पर जो था मशीन वो यहाँ पर काम नहीं कर रहा है। तो इस पर मैं सिंपली टैप करूँगा। टैप करते के साथ ही यहाँ पर हमारा कैमरा ओपन हो जाएगा दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर जो है अभी ये प्रोसेसिंग चल रहा है, थोड़ा सा वेट करने। तो दोस्तों यहाँ पर कस्टमर का फोटो अपलोड हो चुका है। अपलोड होने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कस्टमर का यहाँ पर नाम आ चुका है, नीचे यहाँ पर फादर नेम आ चुका है। यहाँ पर कस्टमर का लाइव फोटो दोबारा से लेना है। यहाँ पर आपको नीचे देखने को मिलेगा वैलिडेट का ऑप्शन, तो यहाँ पर आपको वैलिडेट वाला ऑप्शन पे टैप कर देना है। तो चलिए यहाँ पर मैं वैलिडेट वाला ऑप्शन पे सिंपली टैप कर देता हूँ। तो यहाँ पर आपका जो है कैप अपलोड हो जाएगा। कैप अपलोड होने के बाद यहाँ पर जो है आपका सिम कार्ड का जो प्रोसेस है वो यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा, सिम रिप्लेसमेंट वाला प्रोसेस। और यहाँ पर कस्टमर का जो है सिम चार घंटे के अंदर अंदर यहाँ पर जो है चालू हो जाएगा। तब तक के लिए यहाँ पर जो है कस्टमर को वेट करने को कहें और यहाँ पर जैसे ही वो सिम लगाएगा तो कस्टमर का सिम कार्ड पे नेटवर्क आ जाएगा और यहाँ पर जो बैलेंस वैलिडिटी था वो यहाँ पर कस्टमर को रिटर्न मिल जाएगा। यहाँ पर कस्टमर का जो मैसेज है वो यहाँ पर एसएमएस यहाँ पर काम नहीं करेगा। चौबीस घंटे बाद यहाँ पर एसएमएस रिसीव होना शुरू हो जाएगा।